So hello everyone, forum MKS में आपका बहुत बहुत स्वागत है। फाइनली आपके नर्सिंग के फॉर्म निकल चुके हैं सरकारी नर्सिंग कॉलेज में प्रवेश के लिए। अगर आपको भी गवर्नमेंट नर्सिंग कॉलेज से बीएससी नर्सिंग का कोर्स करना है, ये फॉर्म आप भी अप्लाई कर दीजिए 2022 और 23 के लिए। तो यहाँ पर जो सभी कोर्सेज है, paramedical, B pharmacy, BPT, BSc nursing, इन सभी कोर्सेज के लिए यहाँ पर एडमिशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो आपको भी यहाँ पर फॉर्म अप्लाई करना होगा। और जैसा कि आपको पता है कि ये जो सीजन चल रहा है फॉर्म का ही चल रहा है। अधिकतर जो नर्सिंग के फॉर्म है, पैरामेडिकल के फॉर्म है, इसी मंथ में निकलेंगे। चाहे वो आपका राजस्थान हो, ठीक है, चाहे वो आपका मध्य प्रदेश हो, ठीक है, उत्तर प्रदेश हो, आपका दिल्ली हो, सभी के फॉर्म आपको इसी मंथ में नज़र आ जाएंगे। और आपके मुख्य सर वन बाय वन करके सभी को आपके सामने रख देंगे। तो चलिए यहाँ पर देख लेते हैं कहाँ के फॉर्म है, कौन सी यूनिवर्सिटी के फॉर्म है और कौन-कौन अप्लाई कर सकता है। तो बेसिकली स्क्रॉल डाउन हम कर लेते हैं और यहाँ पर देखो फॉर्म की जो लास्ट डेट है वो 12 अगस्त 2022 रहने वाली है। तो इससे पहले पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना होगा। चलिए यहाँ पर जो फॉर्म की फीस है मात्र आपकी 400 रुपीज रहने वाली है। और देखो आपके हर कमेंट का जवाब हमारे चैनल पर मिलेगा हमारे द्वारा, तभी जाके आपकी समस्या का समाधान हो पाएगा। तो देखो फॉर्म आप आज से ही, अभी से ही घर बैठे भर सकते हो, क्योंकि यहाँ पर फॉर्म स्टार्ट है जो कि 12 अगस्त 2022 तक रहेंगे, ठीक है। और जो इसका एंट्रेंस एग्जाम होगा, कंडक्ट होगा, वो आपको बाद में यहाँ पर बताया जाएगा। तो बेसिकली ये इसके ऑफिशियल वेबसाइट है और ये कौन सा स्टेट है, देखो वीडियो अगर आप पूरा देखोगे तो आपको हर एक जानकारी यहाँ पर मिल जाएगी, ठीक है। तो यहाँ पर कौन-कौन अप्लाई करेंगे सब हम चेक करेंगे। ये आपके तमिलनाडु के फॉर्म है, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे गवर्नमेंट ऑफ तमिलनाडु। अब आपका बेसिक सा क्वेश्चन रहेगा, सर हमारे यहाँ पर कब आएंगे, चाहे आपका राजस्थान हो, मध्य प्रदेश हो, यूपी हो, ठीक है, दिल्ली हो, झारखंड हो, ठीक है, हर एक की जानकारी मैं आपको दूंगा, क्योंकि फॉर्म भरवाना, फॉर्म के अपडेट देना, तैयारी करवाना मेरा कर्तव्य बनता है, ठीक है, ये हमारी ड्यूटीज़ है। तो बेसिकली आपको भी मैं मेडिकल फील्ड में लाना चाहता हूं ताकि आपका और आपके माता-पिता का नाम रोशन हो सके। चलिए यहाँ पर देख लेते हैं पूरा अपडेट, पूरी लिस्ट यहाँ पर जारी हो चुकी है। और तैयारी तो आपको MKS ACADEMY APP से ही करनी होगी ताकि आपका सिलेक्शन हो जाए। तो देखिए यहाँ पर ऑल इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकता है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। आप कहीं के भी हो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो तमिलनाडु में। और आपको पता है रोजाना फॉर्म निकल रहे हैं। अभी आपको पता है कि परसों मैंने जो अपडेट आपको दिया था वो दिया था आपको रोहतक हरियाणा का, ठीक है। और कल मैंने दिया था आपको हिमाचल प्रदेश का, और आज मैंने दिया तमिलनाडु का। और ऐसे वन बाय वन करके सारी जगह के फॉर्म के अपडेट आपको मिलते रहेंगे। हाँ, बस चैनल सब्सक्राइब होना चाहिए, बेल आइकन पर प्रेस होना चाहिए, तो आपको हर एक अपडेट यहाँ पर मिलती रहेगी। तो चलो यहाँ पर देख लेते हैं एग्जाम वगैरह कैसे होगा, फीस कितना लगेगा, सब देख लेते हैं, कॉलेजें कितनी, सीटें कितनी है। हम आ चुके हैं यहाँ पर सीटों की संख्या पर, आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे जो यहाँ पर नंबर ऑफ सीट है 350 आपके रहने वाली है, ठीक है। सभी कोर्सेज यहाँ पर दे रखे, जैसे बी एस NURSING हो गया, ठीक है, B A S L F हो गया, बी पी टी हो गया, इन सभी का आप यहाँ पर देख सकते हो। तो इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है, देखो टेलीग्राम पर हम सेंड कर देंगे इसकी ऑफिशियल वेबसाइट। टेलीग्राम का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, TELEGRAM CHANNEL को फॉलो कर लेना। और MKS ACADEMY APP पर आपको इसका सिलेबस, कॉलेजों की सीटों की संख्या, एंट्रेंस एग्जाम के पुराने पेपर, सब कुछ आपको MKS ACADEMY APP पर मिल जाएगा। डाउनलोड कर लेना, उसका भी लिंक नीचे दे रखा है। अब थोड़ा सा आपका कमेंटों का रिप्लाई यहाँ पर मैं दे देता हूँ। सो यहाँ पर मैंने आपके सारे कमेंट ओपन कर लिए, ठीक है। तो यहाँ पर देखो, सबसे पहला कमेंट है रीना साहू का, सर आप हमारे सबसे ग्रेट बेस्ट टीचर है, आप हम लोगों की बहुत हेल्प करते हैं, सर आप हमारी सारी प्रॉब्लम सोल्व कर देते हैं, बहुत बहुत ज़्यादा धन्यवाद। दिल जीत लिया रीना साहू ने, क्योंकि मैंने ऑब्जर्व किया हर एक जो कमेंट बॉक्स होता है रीना साहू का कमेंट मेरे को हर बार दिखता है, हर एक वीडियो में कमेंट दिखता ही दिखता है। रीना साहू आपका सिलेक्शन पक्का है, क्योंकि आप काफ़ी एक्टिव हो, काफ़ी सीरियस हो इस कोर्स को लेकर, और ऐसे ही विद्यार्थी सक्सेस हो पाते हैं, ठीक है। पक्का मेरा आशीर्वाद आपके साथ है, और कोई भी समस्या हो बता देना मेरे को। व्हाट्सएप नंबर भी मैंने सभी को दे रखा है, ठीक है, ताकि कोई भी समस्या हो मेरे को बता देना, और MKS ACADEMY पर भी मिल जाएगा, ठीक है। तो रीना साहू का यहाँ पर तीन लाइक आया, एक मेरा लाइक लो, ठीक, ठीक है ना, ये चार हो गए, मैंने भी आपको लाइक कर दिया यहाँ पे कमेंट को। अनुपा का कहीं फॉर्म भरने के बाद एग्जाम सेंटर कहाँ, हिमाचल प्रदेश में ही। बिल्कुल बिल्कुल अनुपा, हिमाचल प्रदेश का हिमाचल प्रदेश में ही पड़ेगा आपको, ठीक है। आरती को बहुत बहुत धन्यवाद। वंदना, अब तो रोज आपका कमेंट मेरे को देखने को लग गया वंदना जी, ठीक है। अब ऐसे रेगुलर अगर आप कमेंट करते रहोगे तो आपका पक्का मेरे को हाँ कि वंदना भी हमारे विद्यार्थी है, ठीक है। रेगुलर जिनके कमेंट आते हैं वो हमारे विद्यार्थी, मैं उनको मान लेता हूँ। अनीता चौधरी बहुत बहुत धन्यवाद। रीना साहू को तो again thank you so much.
ममता का कमेंट है, सर एमपी में जो सितंबर में पीएनएसटी के फॉर्म आएंगे ना, काउंसलिंग कब होगी? देखो बहुत लेट होगी, मध्य प्रदेश सबके पीछे फॉर्म निकालेगा, सिंपल सी बात है, हकीकत है। क्योंकि वहां पर मध्य प्रदेश में अभी तक कोई भी नोटिफिकेशन उन्होंने जारी नहीं किया। क्यों नहीं किया? क्योंकि उनको बहुत लेट करवाना है। तभी तो मैं मध्य प्रदेश वालों से बार बार बोलता हूं कि अगर आपको करियर बनाना है, अगर आपको भविष्य बनाना है, तो आपके आसपास के राज्य है ना, उनमें अप्लाई कर दो आप, ताकि कम से कम आप कहीं से तो कोर्स कर लोगे, नहीं तो फिर दिक्कत हो सकती है। काजल सिंह को बहुत बहुत धन्यवाद, ये भी हमारे रेगुलर विद्यार्थी है। और देखो MKS ACADEMY APP तो आपने डाउनलोड कर रखा होगा ना, तो पुराने पेपर वगैरह सब वहीं मिलेंगे आपको फ्री में, ठीक है। हाँ, MKS ACADEMY APP पर आपको फॉर्म की, रिजल्ट की, काउंसलिंग की सारी जानकारी मिलेगी, सारी सुविधाएं मैंने वहाँ पर दे रखी है। सीता को बहुत बहुत धन्यवाद, you are great best teacher, thank you so much Sita. Rahul को बहुत बहुत धन्यवाद, सस्मिता को बहुत बहुत धन्यवाद, रूबी पटेल रेगुलर विद्यार्थी, ठीक है, thank you Lord sir, बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों को। वंदना जी का अगेन यहाँ पर कमेंट है, ठीक है, कोई भी दिक्कत हो वंदना जी बोल देना, हर एक कमेंट यहाँ पर देखे जाते हैं, हर एक विद्यार्थी की समस्या का समाधान फॉरम MKS चैनल के पास है। एमपी में कब आएंगे? तो एमपी में अगले महीने आ रहे हैं ना। राधा चौधरी को बहुत बहुत धन्यवाद। आर्ची मौर्य सर, आप अटल बिहारी वाजपेयी के जो काउंसलिंग में डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए? देखो आर्ची मौर्य, जिन्होंने अटल बिहारी वाजपेयी का केजीएमयू का जो एंट्रेंस एग्जाम दिया है, उसमें काउंसलिंग के लिए आपको चाहिए, देखो पहले तो काउंसलिंग के लिए बस एडमिट कार्ड ही खूब है, एडमिट कार्ड से भी करवा सकते हो आप, रोल नंबर चाहिए बस, आपका फॉर्म नंबर चाहिए। बट जब आपका सिलेक्शन हो जाएगा, जब आप कॉलेज मिल जाएगा और उसको ज्वाइन करने जाओगे, तब तो बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए। फिलहाल काउंसलिंग के लिए तो आपका एडमिट कार्ड ही काफ़ी है, ठीक है। Sanju Kumari, thank you sir information देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। शिवान यादव रेगुलर विद्यार्थी, हर एक चैनल पे, हर एक चैनल पे इनका कमेंट मेरे को दिखता है शिवान यादव का। वीरेंद्र पटेल को बहुत बहुत धन्यवाद। और यहाँ पर महाराष्ट्र के फॉर्म तो आपको पता है थर्ड वीक ऑफ अगस्त में निकलने वाले हैं। ऑलवेज सर डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए? ओनली आपका, देखो अगर आपको एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म भरना है तो बारहवीं की मार्कशीट, दसवीं की मार्कशीट, ठीक है, और आईडी और पासपोर्ट साइज के फोटो, यही आपको चाहिए होता है। अगला यहाँ पे एमपी पीएनएसटी के फॉर्म कब आएंगे, तो मैंने आपको आ, बता रखा है, एक महीना तो लगेगा कम से कम। सर महाराष्ट्र में बीएससी नर्सिंग के फॉर्म ये भी कम से कम थर्ड वीक ऑफ अगस्त तक आ जाएंगे। और रही बात राजस्थान आर यू एच एस की, तो यहाँ पर थर्ड वीक ऑफ अगस्त में आपके फॉर्म आ जाएंगे। बट आप तैयारी करो, फॉर्म तो आ जाएंगे, देखो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, फॉर्म तो सब भरेंगे, बट आपको सिलेक्शन भी तो पाना है ना। तो तैयारी आप MKS अकेडमी से क्यों नहीं करते? वहाँ पर बहुत सारी सुविधाएं हमने दे रखी है आपके लोगों के लिए, पुराने पेपर फ्री में वहाँ पर अवेलेबल है, काफ़ी सारे एम भी फ्री में देख सकते हो आप, बहुत सारी सुविधाएं हैं, फॉर्म की जानकारी भी वहीं पर आपको रिटर्न में मिल जाती है नोटिफिकेशन। तो डाउनलोड कर लिया करो, आपका ही फ़ायदा है। देखो सर अदर स्टेट में स्टूडेंट अप्लाई कर सकते हैं? बिल्कुल कर सकते हैं। सदना कुमारी बहुत बहुत गुड मॉर्निंग। अमाली देवी को बहुत बहुत गुड मॉर्निंग, ठीक है। फॉर्म कब आएंगे इलाहाबाद का? सदना इसका जो वीडियो है मैंने दूसरे चैनल पे बना रखा है इलाहाबाद का, जो हमारा दूसरा चैनल है ना उसका भी लिंक मिल जाएगा, जाके देख लो। सोनिया रानी, सर आपका जवाब नहीं, आप बहुत अच्छा पढ़ाते हो, दिल जीत लिया, ठीक है। सोनिया को बहुत बहुत धन्यवाद। करण साहू, सर एमपी में कब निकलेंगे? अगले महीने। Deepak, thank you so much sir, आप मेरा कमेंट का रिप्लाई दिया। देखो मैं तो हर एक विद्यार्थी का रिप्लाई देता हूँ, बस आप वीडियो पूरा देख लिया करो, ठीक है। दिवेश, तो बहुत बहुत धन्यवाद। दिवेश यादव का, सर बीएस NURSING और पोस्ट बीएस NURSING में क्या अंतर है? मैंने अटल बिहारी वाजपेयी से एंट्रेंस एग्जाम दिया है। देखो जो बीएससी NURSING होता है ना, ये तो होता है आपका बारहवीं के बाद। कब होता है? बारहवीं के बाद। और जो आपका पोस्ट बीएससी NURSING होता है ये होता है जीएनएम कोर्स करने के बाद, समझ रहे हो? ये होता है जीएनएम कोर्स करने के बाद और ये होता है बारहवीं के बाद। इतना सा अंतर है और कोई भी अंतर नहीं है। रूपाली चौधरी, एमपी में कब आएगा? तो अगले महीने। त्रिपति दीक्षा, एमपी में देखो एमपी वालों से मेरा यही कहना है, अगले महीने तक वेट करो आप। MKS ACADEMY APP download करके रख लो, वहाँ पर आपको फॉर्म मिल जाएगा। साक्षी, महाराष्ट्र का तो देखो थर्ड वीक ऑफ अगस्त तक आएगा। सिमरन, सर इटावा से फॉर्म भरे तो सेंटर कहाँ पे? देखो इटावा का तो इटावा में रहेगा। देखो वैसे तो आपको के जी एम यू ने कंडक्ट करवा दिया इटावा का, ठीक है, के जी एम यू ने ही कंडक्ट करवा दिया। महाराष्ट्र का मैंने आपको बता दिया। आंसू, सर नागपुर में कब निकलेंगे? इसका सेपरेट वीडियो बना दूंगा मैं नागपुर के ऊपर, ठीक है, दूसरे चैनल पर। रूबी पटेल, अ, सर नीट का रिजल्ट कब आएगा? बहुत अच्छा क्वेश्चन, इसका तो मैं वीडियो बनाऊंगा, ठीक है। रूबी पटेल, पक्का वीडियो बनाऊंगा कि रिजल्ट कब आएगा, ठीक है ना। Naresh Kumar, good morning sir, good morning, बहुत बहुत धन्यवाद आपको। सर हरियाणा में कब फॉर्म रिलीज होंगे? हो गए ना वहाँ तो, रोहतक हरियाणा में आ गए नरेश, मैंने आपको कल ही बताया था कि रोहतक हरियाणा में फॉर्म आ गए। सत्य गुप्ता, सर यूपी में कब आएंगे? यूपी में भी निकल गए सारी जगह, बस एक ही यूनिवर्सिटी बची है, L L R M. Upendra Soni का भी वही कमेंट है एमपी का, तो एमपी का तो मैंने बता ही दिया आपको। आकाश सर, जो अभी UP BS NURSING entrance exam हुआ है ना, उसका रिजल्ट कब आएगा? आकाश, इसका जो आपको अपडेट है वो हमारे MKS ACADEMY APP पर आपको मिल जाएगा रिजल्ट, बिल्कुल। तो एक काम करो, MKS ACADEMY पर जाके देख लेना, रिजल्ट वहीं पर मिल जाएगा आपको। क्रिएटिव, सर फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, क्यों नहीं भर पा रहे हो? कोई भी दिक्कत हो तो मेरे को बताओ, व्हाट्सएप नंबर भी है और यहीं पर बता दो चाहे तो कमेंट में। उड़ीसा का फॉर्म मैं आपको बता दूंगा, ठीक है, एमपी का मैंने बता दिया।
और यहाँ पर अगर ऐप ओपन नहीं होता है ना तो मेरे को व्हाट्सअप कर दो आप। किसी को अगर एप्लीकेशन ओपन नहीं हो रहा है तो मेरे को व्हाट्सअप कर दो। आक्सी प्रिया, सर झारखंड में कब आएंगे? थर्ड वीक ऑफ अगस्त तक आएगा प्रिया जी। बिहार का मैंने बता दिया आपको, ठीक है। एमपी का मैंने बता दिया, राजस्थान का मैंने आपको बता दिया, ठीक है। हाँ, गुजरात का तो देखो दूसरे चैनल पर वीडियो अवेलेबल है। यूपी का मैंने बता दिया, एमपी का मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पर वीडियो पूरा देखा करो बस। इलाहाबाद का देखो दूसरे चैनल पर देख सकते हो। चंडीगढ़ और पंजाब के गवर्नमेंट कॉलेज के फॉर्म कब आएंगे? निकल गए पंजाब के तो कब के निकल गए, मैंने बताया था। तभी तो मैं बार बार बोलता हूँ कि चैनल को सब्सक्राइब करके रखो, बेल आइकन पर प्रेस करके रखो, ताकि फॉर्म की अपडेट आपको तुरंत मिल जाए। तो मैं सभी से यही कहना चाहूँगा कि MKS ACADEMY पर सारी आपको अपडेट मिल जाएगी। यस यादव, इलाहाबाद का मैंने वीडियो बना दिया दूसरे चैनल पे, ठीक है। सविता, महाराष्ट्र का मैंने बता दिया। तो मैं यही कहना चाहूँगा, MKS ACADEMY APP पर सारे फॉर्म आपको मिल जाएंगे, डाउनलोड करके रख लो, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है। और कोई समस्या हो तो मेरे को बताओ आप, आपकी छोटी से छोटी समस्या मेरे को बताओ, बड़ी से बड़ी समस्या मेरे को बताओ, किसी भी प्रकार की समस्या मेरे को बताओ, मैं आपके साथ हूँ। बस आप लोगों का सपोर्ट चाहिए, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर। MKS ACADEMY पर सारा आपको अपडेट मिल जाएगा।